देखिए स्टूडेंट, ये है हमारी एक staircase जिसके बारे में आज हम बात कर रहे हैं। ये है आपकी एक पूरी फ्लाइट, ठीक है। यदि आप हम इसको पूरा दिखाएंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ये सीढ़ी सीधी जाते हुए वहाँ से ऊपर गई है। तो ये कौन सी स्टेयर है आपकी? डॉग लेग्ड है। तो हमने आपको सिर्फ इस staircase की लेंथ और Riser and Tread बताया है, ठीक है ना। अब tread क्या होता है? जिस पे आप पैर रखते हैं, ये है क्या है आपका tread है। और जितना आप पैर ऊपर उठाते हैं ये हाइट क्या कहलाती है आपकी? Riser. और ये यहाँ से यहाँ तक, मतलब यहाँ से तो यहाँ तक की हाइट आपकी क्या कहलाती है स्टूडेंट? विड्थ ऑफ स्टेयर कहलाती है। तो इस Video में हम सिर्फ आपको क्या बता रहे हैं कि कितने Riser और कितने आपके tread होते हैं।
हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल में। स्टूडेंट, आज हम बात करने वाले हैं how to calculate number of riser and tread in staircase. जी हाँ दोस्तों, जब भी आप staircase को डिजाइन करते हैं तो उसमें हम कितने Riser और कितने tread कैसे निकलेंगे, इसको हम किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम देखने वाले हैं। बहुत ही ईजी ट्रिक के साथ आपको हम बताने वाले हैं कि आप किसी भी सीढ़ी में या किसी भी staircase में Riser और tread निकाल सकते हैं, चाहे वो आप बिल्डिंग की बात करें अपने घर में, या नॉन फ्लाइट की बात करें, या डॉग लेग की बात करें, तो आप आसानी से किसी भी staircase की क्वांटिटी को निकाल सकते हैं। हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका आपके यूट्यूब चैनल में, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं how to calculate number of riser and tread in staircase. जी हाँ दोस्तों, हम किसी भी सीढ़ी में या staircase में Number of Riser और tread किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं, आपको एक सिंपल फॉर्मूला हम बताएंगे, उसके थ्रू आप किसी भी स्टेयर की Riser और tread निकाल सकते हैं। देखिए स्टूडेंट, आपको staircase में सबसे प्रॉब्लम यही होती है कि हमारे Riser और tread कितने होंगे, हम कैसे फाइंड आउट करेंगे कि हमें चढ़ने के लिए कितनी स्पेस चाहिए रहेगी, क्या इसका साइज होगा, कितना tread का साइज होगा, ये सब आज के Video में हम आपको बताने वाले हैं। तो आप Video को पूरा एंड तक देखिए ताकि आपको सभी चीज़ें समझ में आए। तो चलिए आज का Video हम स्टार्ट करते हैं। देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले हम आपको यहाँ पर एक सेक्शन बता रहे हैं, इसमें ये आपकी सीढ़ी का सेक्शन है, ठीक है। आप Video को पूरा एंड तक देखेंगे तो आपको पूरी चीज़ें समझ में आएगी। देखिए स्टूडेंट, ये पूरा आपका क्या है, स्टेयर का सेक्शन है। ये आपका होता है ग्राउंड फ्लोर, ठीक है। ये होता है आपका स्लैब, ठीक है। अब जो आपका राइज सीढ़ी है, ग्राउंड लेवल से उसका जो एंगल होता है वो 25 डिग्री टू 40 डिग्री तक आप उसको रख सकते हैं, ठीक है। और ये आपका शुरू का पोर्शन कहलाता है लैंडिंग, ये वाला पोर्शन भी आपका क्या कहलाता है, लैंडिंग। और जिस पर आपका राइज और tread मतलब एक स्टेप आपकी रेस्ट करती है वो होता है आपका वेस्ट स्लैब, ठीक है।
अब हम ये देखते हैं कि ये जो आपने, हमने आपको ये बताया है कि ये जो स्टेप्स बनी है यहाँ पर, उसको हमने यहाँ बनाया। तो जिस पर आप पैर रखते हैं वो कहलाता है आपका tread, मतलब टप्पा। आप इस पर पैर रखते हैं, ठीक है, आपका जो पैर होता है वो इस पर रखते हैं और जितना ऊपर आप उठाते हैं पैर को वो होता है Riser. ठीक है स्टूडेंट, ये समझ में आया आपको। staircase के लिए हम Riser और tread इसलिए बता रहे हैं स्टूडेंट, ये जब भी आप ऑटोकैड में या किसी भी सॉफ्टवेयर में आप staircase डिजाइन करेंगे तो आपको ये पता होना चाहिए कि Riser और tread किस तरीके से निकाल सकते हैं। ठीक है ना स्टूडेंट, अब हम ये देखते हैं कि Riser और tread की मिनिमम वैल्यू मैक्सिमम वैल्यू क्या हो सकती है। देखिए मिनिमम हाइट ऑफ Riser कितना होता है, छः इंच। ठीक है, मिनिमम विड्थ ऑफ tread कितना होता है, नाइन इंच। लेकिन आप इस सिक्स इंच को किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं, रिक्वायरमेंट, जहाँ पर आप बिल्डिंग में staircase बना रहे हैं वहाँ पर जो पर्सन है या जो ओनर है उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, उसके अकॉर्डिंग आप Riser और tread की वैल्यू को फिक्स कर सकते हैं। ठीक है, जनरली छः इंच रखी जाती है, आप छः से आठ इंच तक प्रोवाइड कर सकते हैं। ठीक है, tread की वैल्यू आप नाइन इंच रखते हैं, नॉर्मली नाइन इंच से बारह इंच तक आप प्रोवाइड कर सकते हैं, बट जो हमने स्टैंडर्ड आपको वैल्यू बताई है वो है छः इंच और नाइन इंच की। इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, यदि आप ये रखते हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम सीढ़ी में नहीं आएगी। ठीक है, अब हम देखते हैं कि यदि हम एक फ्लाइट की बात करें, ये एक फ्लाइट है, दूसरी फ्लाइट आपकी यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी, तो उसको हम डॉग लेग्ड बोलते हैं, तो आप उसका भी इस तरीके से निकाल सकते हैं। देखिए student, total number of riser किस तरीके से निकाल सकते हैं, total height of building divided by height of riser. Building के हाइट का मतलब क्या है यहाँ पर, फ्लोर टू फ्लोर, ठीक है ना, एक ग्राउंड लेवल से फर्स्ट फ्लोर तक की हाइट कितनी होती है, दस फीट। हमने आपको बताया है कई बार कि दस फीट आपको रखना है। ठीक है, आपने यदि एक वीडियो नहीं देखा है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उसमें हमने आपको बताया कि दस फीट रखते हैं या फिर बारह फीट रखते हैं फ्लोर टू फ्लोर की हाइट, वो वीडियो भी आप जरूर चेक कीजिए। तो देखिए हाइट बिल्डिंग की क्या है, दस फीट, दस फीट रख दिया। हाइट ऑफ Riser कितना है, छः इंच, छः इंच रख दिया। अब ये फीट में है आपकी वैल्यू और ये वैल्यू आपकी है इंच में, तो आप इंच को फीट में कन्वर्ट कर लीजिए ट्वेल्व से डिवाइड करके। आप जब इसको कैलकुलेट करेंगे तो आपके पास Number Of Riser कितने आएंगे, ट्वेंटी नंबर्स ऑफ Riser आएंगे। ठीक है, मतलब दस फीट की आपकी बिल्डिंग की हाइट है, उसमें आपको Riser कितने लगेंगे, कितनी बार आपको पैर उठाना पड़ेगा, बीस बार टोटल। ठीक है स्टूडेंट, now अब हम निकालते हैं यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ tread. कैसे निकालेंगे हम, number of riser minus one, तो twenty minus one equal to nineteen numbers. अब आप बोलेंगे कि सर tread एक कम क्यों होता है, वो इसलिए होता है, देखिए tread क्या होता है, जहाँ पर आप पैर रखते हैं, तो आप यहाँ पर रखिए, आप इस नंबर ऑफ क्वांटिटी निकालेंगे, इसमें हमने आपको कम बताया है लेकिन आप ट्वेंटी नंबर्स निकालेंगे तो लास्ट वाला जो आपका टप्पा होता है वो लैंडिंग में काउंट हो जाता है, ठीक है। यहाँ तक आपका टोटल आएगा नाइनटीन और एक जो होता है यहाँ पर वो लैंडिंग में काउंट हो जाता है, ठीक है, एक ही है और लास्ट वाला लैंडिंग वाला, इसलिए हम उसको कैलकुलेट नहीं करते हैं, ठीक है। अब यदि हम बात करें इसमें स्टूडेंट की हिडन Riser क्या होता है, क्या हिडन Riser, ये बहुत सारे स्टूडेंट ने हमसे पूछा सर हिडन Riser क्या होता है। तो हिडन Riser यही होता है कि आपका जो Riser यहाँ पर निकला हुआ है वो लास्ट में जाकर लैंडिंग में काउंट हो जाता है, जो कि आपको दिखता नहीं है, ठीक है ना। तो हिडन Riser क्या है कि लैंडिंग के साथ मिक्स हो जाता है तो हम उसको सपोर्ट नहीं करते हैं, तो आपका वहीं पर ही Riser खत्म हो जाता है। इसलिए ट्वेंटी नंबर्स निकलते हैं यहाँ पर दस फीट के हाइट में, और tread कितने निकलेंगे नाइनटीन। ये मैंने एक फ्लाइट की बताई है आपको स्टूडेंट, आप इसके साथ दूसरी फ्लाइट भी निकालेंगे यहाँ पर, ठीक है। यदि आप एक फ्लाइट में देते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, यदि आप डिवाइड करके देते हैं डॉग लेग वाली में तो आप एक फ्लाइट इधर से रख सकते हैं, तो वहाँ पर भी आपको तो एक टेन Riser इधर से जाएंगे और टेन Riser उधर से जाएंगे। तो I hope आपको आज का ये वीडियो समझ में आया है। स्टूडेंट यदि वीडियो समझ में आया है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारा मोटिवेशन बना रहे, क्योंकि ऐसे वीडियो को बनाने में, आपके सामने लाने में बहुत मेहनत लगती है, हमारी टीम की बहुत मेहनत लगती है। तो आप हमें सपोर्ट कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करके, ऐसे ही वीडियो हम आपको हमेशा फ्री ऑफ कॉस्ट लाते रहेंगे, ठीक है स्टूडेंट। अब हम मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप हमारे साथ बने रहिए। Thank you for the watching.